इकनोमिक्स अकाउंट्स और बीस्टी डिलेटेड वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब पीजिए और बैल आइकन पे इट कर दीजिए जिससे आपको जो है वो नोटिफिकेशन मिलता रहे हैं हलो नमश्कार दोस्तों मैं वो संजीब कुमार और आप देख रहे हैं ब्राइटीचर अकेडवी इस वीडियो में हम जो है वो मैस्वर्स ऑफ इसबर्जर यानि की अपके रण के माप और परीशेपन के माप के वारे में जो है वो पढ़ने वाले हैं यहां पर यह चैप्टर है वो सबसे पहुछे की मीरिक समझते हैं कि इस बर्जर यानि की अपके रणड़ या परीशेपन करता है मांपता है कि हमारे जितने भी आइटम्स मदें जी हुई है उन मदों में क्या वेरीशन आता है परेशेपन के मा कग के सब देखा और पर में के लिए तो हमुख़ेट निकालना तो प्राग भुणा मतलब coefficient of range तो दोरों जो है वो एकाथ यहां पर निकालना सीखेंगे coefficient of range अब देखो यहां पान हमें जो है वो range के लिए अलग form बाइंगे करना है और coefficient of range के लिए अलग form बाइंगे करना है इसको जो है को आज से प्रोट करेंगे तो हम अगर रेंज निकालेंगे तो आज करेंगे हमारे पास होगा highest value minus lowest value यह हमारे पास इसका क्या हो जाएगा फॉर्मुला हो जाएगा और अगर हम CR निकालेंगे यानगी coefficient of range तो हमारे पास formula होगा यानगी highest minus lowest upon highest plus lowest आप इन formula को जो है remember करके रखने अपने ध्यान में बिठा ले तो यह formula को आपको बिल्कुल easy लगे अच्छे से समझ जाएंगे तो इनको आपको जो है याद रखने की दुद में पड़े कि आपके खुदवा कुछ जो है वो याद हो जाएंगे जब हम इन पर basic portion जो है वो करेंगे तो अगर हमारे पास जो है वो individual series दी हो तो range को किस परकार से calculate करना है हम जाब देंगे तो यहाँ पर मैंने आपको भी formula बताया था format डिसकत कर लिया था तो यहाँ पर मैं individual series ले लेता हूँ और इस individual series में हम check करेंगे कि किस परकार से अगर value दी हुई हो तो कैसे हमें range को calculate करना होता है तो यहाँ पर R की value को find करने के लिए हमारे पास formula होता है highest minus lowest तो आप देख सकते हैं कि इस series में जो highest value है highest value है 12 और lowest value कोन सी है lowest value है 4 इन दोनों को minus कर देंगे और जो answer हमारे पास निकल कर आएगा इसे हम करेंगे range यानि कि प्रास यह हमारा क्या निकल क्या चुका है प्रास निकल कर आ चुका है अगर हमें CR निकालना हो coefficient of range प्रास गुणा तो इसमें हमारे पास वरुना होगा है highest minus lowest और highest plus lowest तो highest 12 minus 4 और 12 plus 4 यानि कि 8 अपॉर्में 16 तो हम ही से जो है divide करेंगे कि हमारे पास 1 upon 2 यानि कि 0.5 जो है वो coefficient of range निकल कर आ जाएगा आगर हमारे पास individual series दी हो ही हो तो अब हम देखते हैं अगर हमारे पास discrete series दी हो हूँ हो यानि कि हमारी विविक हचरंकला तो हमे वह किस प्रकार से इसे piùcke करना है तो discrete series अगर हमारे पास given हो यानि कि विवक और फिक्रेंजी भी दिवी हो भी, 5, 10, 9, 12, 6, 16, 20. अब देखते हैं, अगर हमारे पास discrete series दी हुई हो, तो इसे किस पर आप से calculate करना है, तो यहां हो मैंने एक example लिया और एक series दी हुई है, तो हमारे पास R का formula होगा, हाइस, माइनस, लूएस, और फिक्रेंजी में चेक नहीं करेंगे, अपना जो X है हमारे पास, जो आउरतिया इतनी उनमें चेक करेंगे, तो आप देख सकते हैं, इसमें हमारा highest value 35 है, और lowest value जो है, वो 5 है, तो दोनों को minus करेंगे, तो answer मारे पास 30 आजाएगा range यानि की price, और अगर CR निकालना हो, तो formula होगा highest minus lowest और highest plus lowest, तो मारे पास highest value यहां पास 35, और lowest value 5, और 35 plus 5 यानि की 30, अपक हमें, पूर्थी हमारे पास यह value आजाएगी, 0 से 0 को काट देंगे, तो इस वरकार से हम उसमें range calculate कर सकते हैं, अगर हमारे पास, अगर continual series दी हुई हो, या frequency distribution आवर्ती वितरं संगला दी हुई हो, तो उसमें हमें हो कैसे calculate करना है, यानि की, continuous series के लिए हमें जो है, वो अलग formula यूज करना पढ़ेगा, यानि की अपनी आवर्ती वितरं शंकला जिसे हम, frequency distribution table भी कहते हैं, तो उसके लिए हमारे पास, फॉर्मा सेम रहेगा, बस यहां पर क्या होगा, करने का तरीका अलग होगा, एक example ले लेते हैं, 0 से 10, 10 to 20, 20 से 30, 30 to 40, 40 to 50, 50 to 60, 60 to 70, अब यहां पर हमें F भी दिया हुआ होगा, कुछ value, तो F में suppose, यह मारे पास value दी हुई है, तो इसके लिए हमें हमें simple ही, highest और lowest का formula लगाना पड़ता है, बस आपको यहां मत क्या करना है, X को M में करमड कर दिना है, mid value में, तो यहां पर mid value का formula में आपको पिस्क्री वीडियो में आपको बता रहता हूं, L1 प्लस L2 आपको बेट 2, यानिकी 0 प्लस 10 आपको बेट 2, तो 5, 15, 25, 35, 45, 55 और 65 यहां पर आजाएगा, अब यहां पर हमारे पास range का formula होता है, highest minus lowest, तो highest value उस बार हमें M में देखेंगे, F में frequency में कुछ चैक नहीं करेंग और अगर में CR coefficient of range निकालना हो, तो highest minus lowest और highest plus lowest फॉर में लगाना पड़ेगा, तो highest value 65 minus 5 और 65 plus 5, यानिकी 60 अपॉन में 70 हमारे पास value आएगी, और इसकों को जो हैं को डिवाइट करना है, तो 60 पॉइंट हैगा भी कर लेते हैं, 0 पॉइंट, तो यह जो आपक मारे 8 बार में जाएगा, और फिर फाइट को हमारे पास 0.85 जो है, वो answer आ जाएगा, तो इस परकार से यहाँ पर range और इस परकार से कॉफिसेंट रेंज यानि की परास और परास बनान को जो है, वो calculate किया जाता है, तीरो सीरीज में, हमारे पास इसमें next topic आता है, quartile और quartile deviation, यानि कि हमें चतुलतक और चतुलतक विचलन किस परकार से निकालना है, तो वो हम सीरीज को जैसे यहाँ पर हमें अगर quartile नीकालने के लिए हमें तो तीरो सीरीज की ज़वर पढ़ती है, तो quartile का सबस Two Dec. सिरिज को, जैसे पर हमारे और बास इस इस सर्कल को हम गुरे है, जो हम चार एक कोल पार्ट में डिवाइट करते हैं तो वह हमारा एक पार्ट कुएड क्या ह gefाइट होंगा है ऐसी every coal हम किसी सीरीज को धार करेंट एक किसी भी सीरीज को जो है इसके वजय से हम् của हर्थ максим करते हैं उस सीरीज का की वहां पर सकति हमी तो यहां पर यह की वर है क्यूटू है और क्यूट थ्री है किसे कैसे क्या जाता है इनके अलग-अलग है को हम सीखे के तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं को इसके कुछ फॉर्मिले हैं तो इसके कुछ अलग फॉर्मिले हैं यानि कि चतुर्थक जटुर्थक और अगर क्वार्टाय डवियेशन निकालना हो तो उसके अलग फॉर्मिले हैं यानि कि चतुर्थक-बिचलन आके फॉर्मिले नोट कर सकते हैं और इन फॉर्मिले को नोट करके आप आहमसे कोशन को जो है कर सकते हैं तो अगर हमारे पार फॉर्स सीरीज यानि की इंडिवीज़ सीरीज में आपको फॉर्स से प्टार लिख दूंगा अगर इंडिवीज़ सीरीज दी हुई हो और क्वार्टाइल निकालना हो तो हमें वो फॉर्डा यूस करना पड़ता है एंड प्लस वन अब यहां पर इसे कैल्प्येट करने के बाद पिस दिक्कते आती है याई की पॉंट पॉंट में वेल्यू आजाती है तो इसके लिए मैं आपको पूशन प्याएंगा कि इसका हुआँ चाओ बताओ कि किस परकार से वहां पर सॉल्व पर्ड़ते हैं तो यहां पर यहीं ज तो यहां पर Q1 की वैल्यू को किया जाता है और Q2 की वैल्यू को किया जाता है यहां पर मैं आपको जो है नो Q1 और Q3 की वैल्यू को इसके बाद मैं इनके Quartile के फॉर्म में आपको बता हुंगा तो यह पर यह पार्टाय निका रहेंगे यहां पर हम डिस्क्रिट सीरीज में भी निकालने को जिस करेंगे Q2 और Q4 इसलिए नहीं निकालते हैं क्योंकि Q2 का मतलब है किसी भी स्बावर, को दो पार्ट में डवाइड करदेना जो कि हमारा median काम करता है median जो है, किसी भी सीरीज को दो पार्ट में डिवाइड करदेता है और Q4 यानि कि कुआ टाइब फो इसलिए नहीं लिकालेंगे कियूंकि हमारी रहे लोइस लास्वेली होती है तो बता ही नहीं कर सकते हैं, एक करी किसिसका लास्ट पार्ट में भी पता करने की जरॉद नहीं होती है, फिर्स का और वर्ट पार्ट कारने की जरॉद पढ़ जात को मीडियन की तरह लगा होगा यहां पर मीडियन में क्या होता है टू होता है कि मीडियन किसी भी सीरीज को दो पार्ट में डिवाइट करता है और यहां पर मैंने फोर दिवाइट करता है वो किसी भी सीरीज को फोर पार्ट में डिवाइट करता है इसलिए अगर हमें ऐसे ही क कर रहे हैं इसके यहां पर 3N लगाया गया है यह भी मैं आपको जो है वो जब कर रहा है इस portion करेंगे तब मैं आपको बताऊंगा अब ऐसे अगर quartile deviation निकालना हो या coefficient of quartile deviation निकालना हो तो quartile deviation निकालनी के हम करते हैं qd निकालना है तो q3-q1 upon 2 यह हमारे पास क्या होता है इसका formula होता है और अगर हमें जो है वो inter quartile deviation निकालना है यानि अंतर चतुर तक प्रास निकालना है तो हमारे पास formula कुछ अलग आजाएगा यानि की फॉर्मला इजी से related रहेगा नेकिन कुछ change रहेगा तो इसमार हमारे पास formula हैगा iqr is equal to q3-q1 only और कुछ इसमें change जो है वो नहीं होगा और अगर मैं coefficient निकालना हो coefficient मतलब यानि की गुणान विकालना हो चतुर्तर गुष्णन का coefficient of quartile deviation यानि की हमारा जो है चतुर्तर गुष्णन का गुणान को हमारे पास cqd निकालना होगा और cqd का हमारे पास formula होगा q3-q1 अपर में q3 plus q1 यानि की सारे के सारे formula जो है वो quartile से निकलके आते हैं q1 और q3 से और q1 और q3 से हमने जो है वो यह आपर तीर formula बनाने हैं सबसे पहरा formula quartile deviation का qd is equal to q3-q1 अपर में 2 interquartile range यानि की q3-q1 और coefficient of quartile deviation यानि की चतुर्तर गुष्णन कुणान q3-q1 अपर में q3 plus q1 जिस प्रकार से coefficient of range का formula था इसी प्रकार से इसका भी सेम यह formula है उबर जिन value को minus किया जाएगा उन जाएगा अब इन पर बेस जो है वह मेंचे करके question करना start करते हैं और आपको detail में जो है वो समझ में आता चला जाएगा अब हम जो है वो यहाँ पर quarter division को निगालना सीखेंगे तो सबसे पहले मैं आपको जो है वो यहाँ पर video बैशती है श्रस्वला इंडिविजन सीरीज में बता हुगा इसे कैसे calculate care आता है तो यहाँ पर मैंने जिवाया को एक individual series को लिया हुआ है तो सबसे कहले आपको इस individual series को बढ़ते या पटे करम में जोगा लेका होगा तो यहां पर हम इसको बढ़ते क्रम में लगा लेते हैं तो यहां पर फेले 2,3,4,5 और इसके बाद 9,12 और 15 हमारे यह बढ़ते क्रम में हम इसको लगा दिगा है अब इसके बाद हमारे पास Q1 निकाला आएंगे और Q1 निकालने के हम फॉर्णा यूज़ करेंगे Q3 तो 3 हमारा वो Q1 की वैल्यू होगी इसी बरकार से हम Q2 के और Q3 की वैल्यू को करेंगे Q3 जिकाल टू 3 N प्लस 1 अपॉन में फॉर्थ ट्रम तो 3 N हमारे पास 7 एंप्लस 1 प्लस 1 अपॉन में फॉर्थ ट्रम तो दुबारा से 3 इंटू इसको सॉल्ट करने के बाद हमने उब तो इसको multiply करेंगे तो यह जो है वो 6 प्रम आ जाएगा अब यहां पर आप देख सकते है वान टू थी मोंबर बता रहा है, तो हम क्या सकते हैं Q3 की value है? तो 12 आजाएगी. अब इसी परकार से हमें जो है वो quartile division निकालना है, coefficient of quartile division और interquartile निकालना है तो अगर इंटर क्वाटाइन रेंज आपको निकालनी है यानि कि आई की वाल अंतर चतुर्टर प्रास तो इसके लिए भी मैंने आपको फॉर्मॉर बताया था तो यानि कि त्वैल माइनस त्री अपॉर्मॉर बताया था जाएगा इसके बार उनको जो है कौफी सेंट ऑफ पाटाय डेशन यानि कि चतुर्टर बिचकरता गुरांग भीकाना है तो फॉर्म ना हुगा यानि कि 9 अपॉर्में 15 त्री जा 9 35 जा 15 अब इसकों जो है वो डिवाइट करेंगे 3 अपॉर्म पाटायेगा जीलो बढ़ाएंगे सब्सक्राइब इंटर की सब्सक्राइब को निकाला जा सकता हデिश्ञ सब्सक्राइब करनेड़े के लिए気व करने है आई जो अगहर वो यह डिसक्रों स्टेश्रिषः विविवक श्रंगरा दीवी है तो इसको कैसे अकुल्वित महाँ ए को यहां पर एक सीरीज मैंने एक्जापन में ली हुई है तो सबसे पहले आप को जोड़ेंगे तो कितना आज आएगा हमारे पास 11, 11 में 9 को जोड़ेंगे तो हमारे पास 20, 20 में 7, 27, 27 में जोड़ेंगे 49, 39 में 2 जोड़ेंगे 41 इस प्रकार से हमें जो है को यहां पर सियाप निकाल लेना है अब इसके बाद इसका टोटल अगर्म करेंगे तो हम 41 ही आएगा अब सेफ Q1 और Q3 का फोर्म आपूट करना है हमें तो Q1 का यहां पर फोर्म लागता है दोनों सीरीज में तो N हमारे पास दियो लिए हैं टोटल स होता है 41 प्लस बान अगर्ण में 4 टी एस ट्रम इसके बाद इससे डिवाइट करते हैं तो हमारे पास 10.5 ट्रम जो है वो आ जाती है अब यहां पर 10.5 ट्रम देखना थोड़ा इंपॉसिबल है जैनि कि आप खोते हैंगे 10.5 ट्रम कैसे दिखा असका 10 जाएं तो यहां पर इसके लिए सिंपल बेवी बनाया हुआ है यहां पर तो इस वाल सीवीज में यहां पर कोई दिक्कत नहीं आईगी जैसे मैं आपसे बात करता हूं अगर यहां पर मैं देखता हूं तो यहां पर 5 ट्रम यहां तक है 5 की बाद 6 7 8 9 10 यान 6 7 8 9 10 और 11 ट्रम यहां इस नम्मर मे तो यहां पर 10.5 पे इंकलुड है अगर इस अपर यह 10 होता यहां पर तो यहां पर केवल-केवल 10 ही ट्रम इंक्लूड होती और 10 के बाद 11 टरम होती तो आप 10.5 ट्रम नहीं देख सकते हैं यहां पर मैं दारेक्श करनों यहां वहाँ पर calculate कर ली है, तो उसके लिए फॉर्मुला है, 10th term plus, अब यह 10th term लिख दिया, मैंने अब इसका आधा term चाहिए, हमें आधा term कैसे रिकालते हैं, 0.5 दियो है, 0.5 और 10 ले लेते हैं, यानि कि यह तो है 1.2 आ जाएगा इस तरीके से, 1.2 ले लिया, इसका और इसके आन अगली term, इसके अगली term बहुते है कि 11th term, 11th term minus 10th term, यानि कि 11th तो 10th term के बीच में ही 10.5 term आएगी, इसके इन दोन ट्रम का आधा, यानि कि बीच का difference का हाँ दे गिया, तो हम इसके 10th में चोड़ देंगे, तो यहां पर उसकी value जाएगा, वो find होकर आ जाएगी, यह फॉर् आप इस equation को लिखेंगे, आप उहां पर इस equation को लिखेंगे, 29th term, 29th term plus, 0.5 लिखा हुआ है, तो क्या है, भाफ है, अब ऐसे अगर आप पूछे मिच यहां पर जो है, वो 0.25 लिखा होता, तो क्या बढ़ते सर, तो 0.5 लिखा होता, तो यहां पर 0.5 अटाओगे, तो नीच तो 3 upon me 4 लिखें, तो 25, 375, और 4 लिखेंगे, तो आप यहां पर 3 upon me 4 लिखेंगे, आप यहां पर यहां पर जा रखना, और confused होने की कोई ज़र्वत नहीं है, यहां पर इसको दिखा रहेंगे, अब इसके पान अगली term क्या थे 29th term के बार, 3rd term आती है, 30th term minus यही त्रम, या 10th term के सामने x पे जो number होगा है, यहां पर है तो नहीं, 10th term के सामने x पे जो number होगा है, यानि 10 number है, plus 1 upon 2, इसके बार बार यहां पर, यानि के 15, minus 10, 10 यहां, 10th term भी 10 ही है, 10 plus 1 upon 2, और इसका total आएगा 5, 5 पा आदा कर देंगे, 10 plus 2.5, तो यहां पर आप answer लिखेंगे, 12.5, य इसना लिखेंगे, 12.5, यानि कि जब इस प्रोकार से दिया हो, लेकिन यह ऐसे नहीं दिया हुआ, आप vote कर लीजिए इसे, इसके पाद में आप भी से मिटा रहा हूँ, क्यूंकि इस portion में 10.5 term हमें, एक ही में मिल जाएगी, तो इस cloud तो ऐसे ही कोई confusion rate नहीं होगी, यानि क यह जो है, वो 11.5 term है, और यहां पर 10.5 term मिल जाएगी, तो यहां पर Q1 की value है, वो direct hex में देखेंगे, और वो आ जाएगी हमारी 10, तो Q1 हमारे पास कितना निकली के आगे आए, 10, आप यह भी चीज यार रखना, मैंने आपको पहले ही बता दिया है, अगर आगे आएगे त तो मैं मां पर भी आपको दुबारा बता दूगा, इसके बाद आपको Q3 निकालना है, तो Q3 निकालना है, तो यहां पर क्या करेंगे, 3 and plus 1 upon 4, TH term की value को बुट करेंगे, 3 और इसको यहां पर 41 plus 1 upon 4, TH term आया है, और 3 into अब इसकी direct value को में आपको बुट कर देखा, वो भी मैं चैक कर लेजिए, 27 के बार 28, 29, 30, 31 सम इसी में आए, तो इसके फ्रम के सामने x में नमर दिया हुए 25, तो 25 समारा दो है, वो Q3 की value हो जड़ी। अगर इसमें पर जो है वो नहीं मिलता, तो यहां 32 होता, तो आपको उस वाले formula से उच्छ करना था जो अभी मेले आपको बताय अब यहां पर आपको जो है आई की वाँ आई की वार निकालना है तो क्यू फिव फॉर्म लार रखना है तो यहां पर रख देते हैं वैल्यू इसकी 25 तो 25-10 याने की 15 25-10 आपने 2 यानि 15 आपने 2 7.5 25-10 आपने 25-10 यानि 15 प्लस नीचे आजाएगा हमारा 55 इसको डिवाइड कर लेकि डिवाइड कर लेकि जीरो इतने बापने हो जाएगा यानि कि लगब क्यों है वो 40.4 पुछ value हमार पास आजाएगी तो यहां पर यह यू है तो हमारा CQDP आज जाएगा इस प्रकार से हमें Q1 और Q3 की value निकालना सीखना है और CQD या QD IQR और यह सब जो है वो फॉर्मिले के रिष्ट पर हमसे calculate हो जाएगे तो आपको यहां बद कोई भी दिखकर जो है वो नहीं आ सकती है आपको अच्छे तरीके से रगरा है मिलें जो है वो समझ में आगे आओगा होगा अम अपनी next table continuous series frequency distribution table यानि आवर्टी वित्रंट सेंटला में भी देख लेते हैं किस प्रकार से calculate करना है तो एक example मैं लेता हूँ और आपको समझाता हूँ आपको यहां पर calculate करते हैं अगर हमारे पास जो है वो अगर frequency distribution table या पर continuous series चावर्टी वित्रंट सेंटला दी होई हो तो इसे किस प्रकार से calculate करता है तो यहां पर हमारे पास class intervals यह होती है और आपको मैंने अभी median निकालना यानि मांदी का निकालना बताया था तो लगपक median जैसा यहां पर क्या होता है तो सब्सक्राइब कर लेना होगा तो cf जो है और यहां पर इसके बाद हमें जो है क्यों का फोर्मला हमारे पास होता है सब्सक्राइब करता है तो यहां पर हमें जो है तो सबसे पहले साइज निकालना होगा तो साइज हमें निकालेंगे तब फॉर्मला होगा तो यहां पर देखने को मिल जाएगी या इकी लगबर 14 में इसके सामने हमारा यह यहां पर हम जो है वो एक को लेंगे और इसके ठीक यह ऊपर नम्मर हम जो है वो cf को लेंगे तो इस सारी वेल्यू को अब इसमें क्या कर देना है फूट कर देना है यह अगर पास क्या है 10 तो 10 प्लस 39.4 माइनस cf 5 है f हमारे पास क्या दो 9 है इंटू आई या निकिल के पीछ का डिफरेंस कितना है प्लांस अगे इसका डिफरेंस 10 10 10 प्लस 9.75 माइनस 5 है 9 इंटू 10 10 प्लस 9.5 और दो लोगो माइनस कर देंगे तो 4.5 इंटू 10 अब इसको इससे मंटिब्लाई भी कर देंगे तो 10 प्लस 45 इंटू 9 इवाइड कर देंगे वो q3 की वैरिल को भी क्या कर सकते हैं उट निकाल सकते हैं तो आप मैं आप इसको जो यह को रभ कर रहा हुग हमारा 3m आज आएगा और साइसको फॉ privacy में हम जो हैं वह बहार 3 लगा देंगे यानि की इसको 3 से क्या करदेंगे तो अगर इसको PCM multiply करते हैं, तो हमारे पास जो है, वो नम्मर आएंगे 29.25, 29.25 Trump, 29.25 पर हम देख लेते हैं, हमारा 32 में में देखा, तो इसके सामने हम चेक करेंगे, तो यह L1 हो जाएगा हमारा, यह F हो जाएगा, उसके A उपर मार जो है, वो CF हो जाएगा, तो F1 इस बार 30 है, इसकी value हमने 29.25 पर हमारे पास दिया हुआ है 20, CF 20 है और F हमारे पास 12 है, इंटो I 12 हमारे पास 10 ही रहेगा, 30 plus 29.25 minus 20 upon 12 into 10, क्याने कि 30 plus 9.25 upon 12 into 10, मंटिपाए कर देते, तो मारे पास 30 plus में, इबाइट देनी कितना हैं, मंटिपाए कर देनी 9, 2.5 upon 12, इसको इस ती क्या आ कहा लेते है, इबाइट गर लेते, तो मारे पास इबाइट यह नमबर जो है, तो मैं कहा देता हूं यह जो है वह मारे पास 38.5 मैं ऐसे अजू करें चल रहा हूं तो यहां पर यह वाल्य जो है वह क्लिब्रेड होकर आ रही है अब हमारे पास Q1 भी आ चुका है Q3 भी आ चुका है तो हमें सबसे में चीज तो यही होती है अब इसके बार मैं सेरफ करना हूं आप मिटा कर सकते हैं यहां मैं इसके बार इसे जो है वह फॉर्म्ले में पुट कर देना होगा तो आई की बार जब निकालेंगे तो हमारा फॉर्म्ला Q3 माइनस Q1 होगा Q3 आयता 38.5 यह 15 आयता 23.5 अंसर आ जाएगा और अगर हमें छो है Qd निकालना है це मारा फॉर्म्ला पॉर्म्ला है Q3 माइनस Q1 आपॉर्मे 2 तो Q3 की वैल्य माले पास 38.5 आपॉर्मे 15 आपॉर्मे 2 इसे कर देंग Chile अगर मिटो है तो CQD का मालबा साॉर्म्ला आपॉर्म्ला पॉर्म्ला एग तो मैंने अभी तक आपको MI aware of this function किे इस चप्टर में इन्रकाला कोफ्यूदान जी और इनिता है और हमारे पास सप्सेटला ऍकाल स्थान्सट्रीष्व घली मेंります इस video में अगर आपना चीज लगी ओ अभी लाइक करके बताएं कि आपको मेरे इस series लग रही है यानिकि जो मैं आपको बीकॉम सेकेंड या बिजनेस इस्टैटिक और इगनुमें जो बिजनेस इस्टैटिक हमारे पास आती है 11 क्लास में मारे पास आती है उसकी वीडियोस आपको मैं प्रवाइड करना हूँ तो आपको ये वीडियोस जो है कैसी लग रही है मुझे बताएं कमेंट करके पर इसी परकार से मेरे वीडियोस को देखते रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आप एक नए वीवर हैं तो क्योंकि इसी परकार की वीडियोस जो है को मैं आपके लिए लागते रहता हूँ और वीडियोस देखने के लिए फैंक